देवास पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। बीएनपी थाना क्षेत्र पुलिस ने ऐसे दो अपराधियों को पकड़ा है जो नकली नोट बनाने का कारोबार करते थे। पुलिस ने इन लोगों को नकली नोट चलाने के दौरान रंगे हाथों पकड़ा। वहीं आरोपियों से दो लाख रुपए से अधिक के नकली नोट बरामद किए गए हैं। आरोपियों से नकली नोट बनाने का सामान भी जब्त किया गया है।
डॉक्टर शिवदयाल सिंह ने प्रेस वार्ता में एक बड़ा खुलासा किया। एसपी सिंह ने बताया कि बीएनपी पुलिस ने नकली नोट बनाने और बाजार में खपाने वाले दो सदस्यों को रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। इनके पास से दो लाख सैंतीस हजार रुपए के नकली नोट बरामद किए गए। दोनों आरोपियों ने पुलिस को बताया कि इनका बड़ा गिरोह है और पुलिस अन्य सदस्यों की तलाश कर रही है।
बीएनपी थाना प्रभारी ने अपनी टीम के साथ दो लोगों को गिरफ्तार किया है। इन दोनों के पास से दो लाख सैंतीस हजार रुपये के नकली नोट बरामद किए हैं। प्राथमिक पड़ताल में इन्होंने स्कैनर से और ये जो अपरेटस जब्त किए हैं, इनके माध्यम से ये बनाना स्वीकारा है। अब हम इसकी जांच पड़ताल कर रहे हैं कि किस तरह से ये लोग नकली नोट बनाते थे और इनको कहाँ पे खपाते थे।
पुलिस को सूचना मिली थी कि कुछ लोग बाजार में नकली नोट चला रहे हैं। मामले में पुलिस ने जांच शुरू की और पुलिस ने देवास के रहने वाले दीपक श्रीवास्तव और रोहित परमार को नकली नोट चलाते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया। पुलिस ने आरोपियों से दो हजार पांच सौ और दो सौ रुपए के नकली नोट बरामद किए। साथ ही प्रिंटर, फोटोकॉपी मशीन, स्कैनर और पेपर भी पुलिस ने जब्त किए। पुलिस मामले में आरोपियों से पूछताछ कर रही है। मामले में पुलिस ये भी जांच कर रही है कि कितने समय से नकली नोटों का गोरखधंधा चल रहा था और किन लोगों को नकली नोट दिए गए हैं।
एक युवक है जो एम कॉम किया हुआ है, एक दूसरा है जो दसवीं बारहवीं फेल है। इनका पता कर रहे हैं कि ये लोग किस तरह से सभी थानों से पता करवाया जा रहा है कि क्या इनका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड रहा है, इस चीज़ की पड़ताल की। अभी दो लोगों को हमारी टीम ने गिरफ्तार किया है। किन किन लोगों के संबंध में संपर्क में ये लोग थे, कहाँ कहाँ ये लोग खपाते थे नोटों को, इस सब की पड़ताल की जा रही है।